एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 11 सितंबर 2020 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग एनालिसिस करेंगे। इससे पहले वीडियो अपलोड किया गया था लेकिन वो टेक्निकली किसी वजह से डिलीट हो गया, तो अब इसको फिर से नए सिरे से रिकॉर्ड करेंगे। I think YouTube में कुछ इश्यूज़ है, चाहे वो उसकी टाइमिंग को लेकर हो या कंटेंट को कुछ लेकर उनका इश्यूज़ होगा, कोई इशू नहीं है, लेकिन हम इसको फिर से रिकॉर्ड कर रहे हैं और फिर से आप लोगों के लिए ये सारा जो the Hindu newspaper है एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे पंगोंग तसो लेक पर पहली नोटिफिकेशन जो है न्यूज़ है कि ऑफिशियली कंफर्म किया गया कि वहाँ पर फायरिंग हुई थी। 1975 के बाद पहली बार ऐसा हो रहा है कि जब बॉर्डर पर एलएसी पर यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर फायरिंग हुई। इंडियन ट्रुप्स की तरफ से ये बताया गया कि इस तरह की जो फायरिंग है ये पहले मतलब 1975 में हुई थी, लेकिन इस बार जो या तो अगस्त थर्टी फर्स्ट को हो या नाइन सितंबर को जो फायरिंग हुई है उसके पीछे प्रोवोकेट करना या एक तरीके से एग्रेशन को शो करना, इस तरह की चीज़ें हुई। और भारत की तरफ से जो फायरिंग हुई उसके पीछे रीज़न ये था कि चाइना की तरफ से यानी पीपल्स लिबरेशन ऑफ आर्मी की तरफ से फायरिंग की गई और वो एक वजह थी जिसकी वजह से इंडिया ने उसको जस्ट रिएक्ट किया, यानी एक्शन का रिएक्शंस की तरह जिसको हम बात करते हैं, जो न्यूटन का थर्ड लॉ भी इसी पे काम करता तो उस पर बेसिकली बताया गया। इसके बाद सेकेंड इंपॉर्टेंट न्यूज़ हमने डिस्कस करी थी कि हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर और चाइना के एक्सटर्नल अफेयर और रशिया के एक्सटर्नल अफेयर की आप यहाँ पर फोटोग्राफ जो देख रहे हैं, इसमें बेसिकली शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बाद आर आई सी यानी रशिया इंडिया चाइना के बीच में एक ट्राइलेटरल मीटिंग होती है, बायलेटरल मीटिंग होती है, जिसमें भारत और चाइना के बीच में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर जो इश्यूज़ हैं उनको या फिर जो एक तरीके से डिस्कस कर रहे हैं हम मिलिट्री और डिप्लोमेटिक चैनल्स के थ्रू चीज़ों को रिसोल्व करने के बारे में बातचीत हो रही, तो उसके बारे में एक यहाँ पर इंपॉर्टेंट ट्राइलेटरल मीटिंग हुई। रशिया बहुत इंपॉर्टेंट पार्टनर है क्योंकि दोनों का, चाहे वो चाइना हो चाहे इंडिया, और दोनों भारत और चाइना इसमें रेगुलर टच में है, सिचुएशंस को नॉर्मलाइज करने पर काम कर रहे हैं। ठीक है, उसमें हालांकि क्या बातचीत हुई क्या नहीं हुई इस बारे में कंफर्म नहीं बताया गया है, लेकिन ये कंफर्म किया गया है कि दोनों कंट्री इंडिया और चाइना बॉर्डर इश्यूज़ पर पीसफुल नेगोशिएशन के थ्रू जो है चीज़ों को रिसोल्व करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर नॉर्थ और साउथ जो पेंगोंग शो लेक है वहाँ पर कंटिन्यू बातचीत हो रही है और कमांडर लेवल की मीटिंग है। अगर पेंगोंग शो लेक की बात करें तो नॉर्थ जो पेंगोंग शो लेक है वहाँ पर चाइनीज़ प्रेजेंस ज़्यादा हमें दिखाई देगी और साउथ वाले रीजन पर जो है वो इंडिया की डोमिनेंस है, जो कि स्ट्रेटजिकली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर या विदेश मंत्री जो हैं वो न केवल रशिया से बल्कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में एट कंट्री है, उनमें से कई कंट्री के जो वहाँ पर काउंटर पार्ट जिसको बोलते हैं या फिर उनके विदेश मंत्री से मिले, जिसमें किर्गिस्तान है, ताजिकिस्तान है, उज़्बेकिस्तान है, कजाकिस्तान है। इनके अलावा वहाँ पर पाकिस्तान के जो विदेश मंत्री वो भी आए हुए थे, लेकिन वो उनसे बायलैटरल कोई डिस्कशन नहीं हुआ। पाकिस्तान का एज यूजुअल स्टेटमेंट है कि भारत ने 5 अगस्त 2019 के 19 को जब यूनिलेटरल एक तरफा डिसीजन लिया था कि आर्टिकल 370 और 35 के हम हटाएंगे, तो उसके बाद एक तरीके से इस पूरे रीजन को भारत ने कहीं ना कहीं इसकी पीस और सिक्योरिटी को डैमेज करने की कोशिश की है। दोनों रशिया एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है इसके अंदर, क्योंकि रशिया एज यूजुअल हमने बात करी कि वो एक इम्पॉर्टेंट पार्टनर है दोनों का, इंडिया और चाइना के कॉन्टेक्स्ट में। थर्ड इंपॉर्टेंट न्यूज़ है राफेल की फाइनली इंडक्शन सेरेमनी को कंडक्ट किया गया, जिसके अंदर फ्रेंच के DEFENCE मिनिस्टर ये जो यहाँ पर एक देख रहे हैं, ये यहाँ पर आई और हमारे DEFENCE मिनिस्टर और हमारे एयर चीफ मार्शल जो हैं बी के एस भदौरिया, ये आर के एस भदौरिया सॉरी, ये यहाँ पर आए थे। और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बोली गई कि हाँ, नॉर्थ इंडिया के अंदर या नॉर्थन कमांड में हमारे पास चैलेंजेस है as usual line of actual control और वेस्टर्न कमांड की तरफ देखें तो पाकिस्तान की तरफ से भी कुछ इश्यूज़ हैं, थ्रीट्स हैं, लेकिन दोनों कंट्री चाहे वो फ्रांस हो चाहे इंडिया हो, वो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को के थ्रीट को इग्नोर नहीं करेंगे। दोनों इस पर बहुत बारीकी से बहुत ही ऑब्जर्व करेंगे, मॉनिटर कर रही है और किसी भी प्रकार की इस तरह की चीज़ों को वो रिटेलिएट करने के लिए प्रॉपर उनके पास कैपेसिटी है। दोनों कंट्रियां इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर, इंडो ओशन रीजन्स के अंदर, इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर एक वर्ल्ड पीस को डेवलप करने में काम करेगी। इसके अलावा दोनों कंट्रीज़ ने कहा कि वो अलग अलग जो सेक्टर्स हैं उन सब में वो जो है वो जॉइंटली काम करेंगे, ठीक है, जिसके अंदर आ, हमारे इनके फ्रेंच फ्रांस के जो DEFENCE मिनिस्टर थी, इन्होंने कहा कि 1998 के बाद इंडिया और चाइना के सॉरी इंडिया और फ्रांस के जो रिलेशन है वो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की तरफ बढ़े हैं और फ्रांस इंडिया के साथ हमेशा खड़ा है और इंडिया और फ्रांस दोनों जो है काम करेंगे, न केवल मैरीटाइम में बल्कि एयर स्पेस और साइबर डोमेन्स के अंदर भी दोनों कंट्रियां मिलकर काम करेगी। इस बारे में इंफॉर्मेशन इन्होंने यहाँ पर प्रोवाइड करवाई। इसके बाद फोर्थ इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी, नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल्स ने ये एनालिसिस किया कि रूल्स को फ्रेम किया जाना चाहिए किसके बारे में, सिगरेट और बर्ड्स के जो डिस्पोजल होता है उसके बारे में। अब इसमें सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का एक इम्पोर्टेंट रोल हो सकता है कि आप रूल्स रूल्स फ्रेम करिए कि जो डिस्पोजल होता है, चाहे वो सिगरेट और बीड़ी है, उनके बर्ड्स का, उनको प्रॉपर एनालिसिस किया जाना चाहिए। आई I T R यानी Indian Institute of Toxicology Research ने कहा था कि इस क्योंकि इसमें जो पैरामीटर्स होते हैं वो प्रिस्क्राइब लिमिट के अंदर है और कोई भी टॉक्सिक नहीं है जो कि ह्यूमन और एनवायरनमेंट को डैमेज करता है। लेकिन एनजीटी ने कहा कि इस तरह की चीज़ों के अंदर बेसिकली एक प्रोडक्ट होता है सेलुलोस एसीटेट। सेलुलोस एसीटेट जो है वो लंबे टाइम तक जो है वो एनवायरनमेंट के अंदर रह सकता है, इसका डिग्रेडेशन जो है काफ़ी स्लो होता है। इस वजह से इसके इसके बारे में सेफ्टी और इसके डिग्रेडेशन के लिए जो डेटा हमें अवेलेबल करवाना चाहिए और इसके अंदर एक प्रॉपर स्ट्रेटजी होनी चाहिए कि किस प्रकार से आप एनवायरमेंटल डिग्रेडेशंस को रोकेंगे और किस प्रकार से ह्यूमन हो चाहे एनवायरनमेंट हो, इनके हेल्थ रिस्क का प्रॉपर आप असेसमेंट करें ताकि ओवरऑल चीज़ों को ऑब्जर्व करें और इसके बारे में एक प्रॉपर फ्रेमवर्क जो वो आप एस्टेब्लिशमेंट करिए, सेट करिए। इसके बाद यूपी में एक न्यूज़ आई कि सेवन लोग फेक शराब या सुप्रियस या फिर जिसको हुच ट्रेजडी जिसको बोलते हैं उसकी वजह से डेथ हुई। ये न्यूज़ केवल इसलिए इम्पोर्टेंट नहीं कि वहाँ पर सेवन लोग सेवन परसेंट डेथ होगी, इसलिए इम्पोर्टेंट है कि इसमें जो लिकर है, ये जो ये बेकार यू नकली जो शराब जिसको बोलते हैं उसके अंदर मेथानॉल यूज़ किया जाता है और मेथानॉल हमारी बॉडी पार्ट को, बॉडी के ऑर्गन्स को डैमेज कर सकता है। उसी के अंदर जो है मेथानॉल की अगर क्वांटिटी थोड़ी सी भी इंक्रीज हुई तो इवन पर्सन की डेथ तक हो सकती है। तो इस तरह की चीज़ें हैं, ये साइंस का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। इसके बाद ओपोजिशन, यहाँ पर त्रिपुरा के अंदर एक न्यूज़ आई थी कि जो रियांग ब्रू कम्युनिटी है या जिसको रियांग भी बोलते हैं, इसके माइग्रेशंस को लेकर ये ट्राइब काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड रहती है। ये एक तरीके से मिज़ोरम से इन्होंने माइग्रेशन किया था 1997 में, जब एक एथनिक वायलेंस हुआ था, यानी कम्युनिटीज़ के बीच में वायलेंस हुआ था। लगभग फोर्टी थाउजेंड के आसपास इनका नंबर था और धीरे धीरे इनको वापस मिज़ोरम में भेजने के लिए प्रोसेस चालू है। तो ये कम्युनिटी कई बार न्यूज़ में आई है, जिसको रियांग या ब्रू कम्युनिटी भी बोलते हैं। तो इसको ज़रूर आप नोट डाउन कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है। इसके बाद पेज नंबर नाइन पे दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी, जिसमें राज्यसभा और जो है लोकसभा इनके कर, जो स्पीक डिप्टी स्पीकर और डिप्टी चेयरमैन इनका सिलेक्शन होना, इलेक्शन होना जो भी है उसके बारे में प्रोसीजर है। जब इसके बारे में फाइनली अपॉइंटमेंट होगा या सिलेक्शन हो जाएगा उसके बाद हम डिटेल से चीज़ों को पढ़ेंगे। उसके बाद इसी पेज पर इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी, रिसेंटली हमने पढ़ा था कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने कई सारे एनजीओज़ के एफ सी आर ए यानी फॉरेन से जो फंडिंग होती है उसके लिए जो लाइसेंस लिया जाता है उसके लिए फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन करवाना होता है, तभी आप इंटरनेशनल फंडिंग ले सकते हैं। लेकिन उनमें हमने पढ़ा था कि बहुत सारे पे एक एलिगेशन लगता है, खासकर जो मिशनरीज होती है कि वो कन्वर्ट में या रिलीजन कन्वर्ट कराने का काम करती है, इस तरह के एलिगेशन उन पर लगते हैं या फिर हमारी इमेज को इम्पेक्ट करने की कोशिश करते हैं। लेकिन गोल्डन टेम्पल को एफ सी आर ए रजिस्ट्रेशन दिया गया है। गोल्डन टेम्पल एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है, किसके बारे में उसके बारे में हम समझेंगे। यहाँ पर बताया गया गुरुद्वारा हरमिंदर साहिब या गोल्डन टेम्पल जो अमृतसर के अंदर है उनको एनेबल किया गया कि आप फॉरेन डोनेशन या फॉरेन फॉरेन डोनेशन जो ले सकते हैं, एफ सी आर ए के तहत आपको रजिस्ट्रेशन किया जाता है। इनके अंदर बताया गया कि जो सिख पिलग्रिम ये है या एक तरीके से न केवल ये रिलीजियस प्लेस है बल्कि एक हिस्टोरिकल और एक कह सकते हैं कि ह्यूमन काइंड प्लेस भी है, मानवतावादी संस्थान भी इसको बोल सकते हैं, क्योंकि बड़ी संख्या में गरीब लोगों को फाइनेंशियल असिस्टेंट प्रोवाइड करता है, मेडिकल असिस्टेंट प्रोवाइड करता है और ऑर्गेनाइज करता है लंगर को जो एक, जो कि एक फ्री कम्युनिटी किचन है। और जब आप एंशिएंट टाइम में से जब से गुरु गो, गुरु नानक साहब ने जब सिख धर्म की स्थापना करी थी तब से इस तरह की जो प्रथा है, इस तरह की ट्रेडिशन कंटिन्यू है आज भी। और वहाँ पर फ्री कम्युनिटी किचन जो है वो एक तरीके से मानवता की सेवा के लिए बनाया गया है। इसीलिए हमारे होम मिनिस्टर ने इस चीज़ को अनाउंस किया कि गुरु श्री दरबार साहिब को या गुरु हरमिंदर साहब को या अमृतसर में जो गोल्डन टेम्पल उसको F C R registration registration दिया जाएगा ताकि फॉरेन डोनेशन हो सके और उसमें गुरु हरमिंदर साहिब जो वो कंटिन्यू अपने काम को, अपनी जो सेवाएं हैं, जो अपनी सर्विसेज है वो कंटिन्यू कर सके। इसके बाद पेज नंबर टेन पे दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। पहला तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने अपने ट्रायल्स को पोज कर दिए क्योंकि ऑक्सफोर्ड में जो एस्ट्राजेनेका जो वैक्सीन बन रही थी उसने भी अपने ट्रायल पोज कर दिए थे। रीजन इज़ दैट कि कुछ जो उसके साइड इफेक्ट देखने को मिले। इसके बाद इंडिया और जापान के बीच में, उनकी आर्म फोर्सेज के बीच में एक लॉजिस्टिक एग्रीमेंट हुआ है। लॉजिस्टिक एग्रीमेंट किस बारे में है, दोनों कोऑर्डिनेटली काम करेंगे कई किस चीज़ के अंदर, इसके बारे में यहाँ पर बताया गया है कि पहली बात तो दोनों के डेफिनेटली रिलेशन स्ट्रॉन्ग हो गए। इसके अलावा दोनों आर्म्ड फोर्सेज जो है वो कोऑपरेशन करेंगे किस मामले में, यूनाइटेड पीस कीपिंग ऑपरेशन में, ह्यूमैनिटेरियन इंटरनेशनल रिलीफ में और अदर जो म्यूचुअली एग्रीड एग्री एक्टिविटीज़ है उन सब में जो है मिलकर ये कोऑर्डिनेट करेंगी। इसके अलावा मेडिकल रिक्वायरमेंट हो, सप्लाई हो, मेंटेनेंस हो, एयर लिफ्टिंग हो, कम्युनिकेशन हो, इन सब के अंदर जो वो मिलजुल के काम करेगी। इसके अलावा नेवल एक्सरसाइज के थ्रू भी उनमें कोऑर्डिनेशन को इंक्रीज किया जाएगा। इसके बाद वर्ल्ड सेक्शन में दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। पहला तो वहाँ लेबनान के अंदर बेरूत में जो विस्फोट हुआ था, पहले हमने देखा अमोनियम सल्फेट का, उसके बाद फिर से यहाँ पर फायर हुई, एक्सप्लोजन हुआ है। तो लेबनान एक ऐसी कंट्री जो इस बार कंटिन्यू न्यूज में है, तो इसका ज्योग्राफिकली एक बार मैप हम फिर से देखेंगे। तो लेबनान को अगर आप लोकेट करेंगे तो वेस्टर्न एशिया या मिडल ईस्ट मिडल ईस्ट के अंदर एक इंपॉर्टेंट कंट्री है और इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन बिल्कुल मेडिटेरेनियन सी के राइट हैंड साइड मिलेगी और सीरिया और इसराइल इसकी नेबरिंग कंट्रीज है। अगर आप इसमें सी से या कनेक्ट करेंगे तो इसमें साइप्रस जैसी कंट्री भी आपको नज़र आएगी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी हाईलाइटेड है। सेकंड इंपॉर्टेंट क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड एक न्यूज़ है, ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड न्यूज़ है कि कैलिफोर्निया यूएसए के अंदर जो है बड़ी संख्या में वाइल्ड फायर हुए हैं और ये कि पहली बार नहीं है कि वाइल्ड फायर इस तरह की घटनाएं हमें देखने को मिलती। इससे पहले हमने अमेजन फॉरेस्ट फायर देखा, ऑस्ट्रेलिया फॉरेस्ट फायर देखा। तो इस तरह की चीज़ें हैं कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्या हुआ, टेम्परेचर राइज हो रहा है, टेम्परेचर में इंक्रीज हो रहा है और ड्राउट यानी सूखे की वजह से क्या होता है, ड्राई हो जाएगा अगर वेदर, तो आग जो है फॉरेस्ट के अंदर अपने आप लग सकती है। इस तरह की चीज़ें यहाँ पर दिखाई दे रही है और इस इनके बारे में कंटिन्यू जो है ये माना जाता है ग्लोबल वार्मिंग या क्लाइमेट चेंज के बारे में कंटिन्यू पूरे दुनिया को एफर्ट्स करने पड़ेंगे। तो ये और ज़्यादा यूएसए के लिए चैलेंजिंग हो सकता है। जब यूएसए ने अपने आप को पेरिस क्लाइमेट डील जिसमें एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता था, अपने आप को बाहर निकाला, तो न केवल अमेरिका के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए इस तरह की चीज़ें चैलेंजिंग है। इसके अलावा एस्ट्राजेनेका ने कहा, जो वैक्सीन में जो पोज किया था कि कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन इस बार भी पॉसिबल है, इसी साल जो वो आ जाए, इस बात की पॉसिबिलिटीज़ है। जो इसमें कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिले थे उन सबको ऑब्जर्व किया जा रहा है और जो पोज किया गया ट्रायल उसके ऑब्जर्व के बाद फिर से जो वो स्टार्ट कर दिया जाएगा। इसके बाद एडिटोरियल सेक्शन में तीन एडिटोरियल इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में हमने डिस्कस किया था, फिर से हम डिस्कस कर रहे हैं। यहाँ पर पहले बात करेंगे ड्रॉ डाउन इन इराक के बारे में। ये इराक के बारे में एक इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है। ये आर्टिकल बेसिकली यूएस फोर्सेस का या यूएस ट्रूप्स का इराक से वापस निकालने के बारे में है, डिसीजन के बारे में, उसके बारे में ये एडिटोरियल था जिसके बारे में हमें डिस्कस भी किया था, लेकिन फिर से हम डिटेल से चीज़ों को देखेंगे। रिसेंटली यूनाइटेड स्टेट गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया था कि इराक के अंदर जो उसके सोल्जर्स हैं, ट्रूप्स हैं, उनको वो बाहर निकालेगा। लेकिन इस बात के लिए इराक के अंदर एक अपॉर्चुनिटी भी है, रिलीफ भी कह सकते हैं, लेकिन इराकी गवर्नमेंट के लिए चैलेंज भी है। अगर रिलीफ के बारे में बात करें तो इराक में इसलिए क्योंकि वहाँ पर कंटिन्यू इस तरह का ओपिनियन था, खासकर जब वहाँ पर ईरानियन जन, जनरल कासम कास, कासिम सुलेमानी को वहाँ पर अजाइनेशन किया गया था यूएसए द्वारा, उसकी हत्या कर दी गई थी। एक ओपिनियन बना कि इराकी गवर्नमेंट पर प्रेशर आया कि यूएस ट्रूप्स को बाहर निकाला जाए, और दूसरा इराकी लॉ मेकर्स ने वहाँ पर एक नॉन बाइंडिंग रेजोल्यूशन पास करा था कि इस तरह के अजाइनेशन जो है उसके लिए अमेरिकन गवर्नमेंट को रिस्पॉन्सिबल माना जाए और उसके लिए उनको यहाँ से बाहर निकाला जाए। लेकिन यहाँ पर चैलेंज इसलिए भी है, अगर हम इसके बाद का डिसीजन उन्होंने लिया कि बावन सौ से तीन हज़ार हम अपनी फोर्सेज को, ट्रूप्स को घटा देंगे, चैलेंज इसलिए है कि यूएस ट्रूप्स ने एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इस्लामिक स्टेट को ख़त्म करने में, उसके नंबर्स को कम करने में, और उनके खिलाफ एक इम्पोर्टेंट फाइट लड़ी थी। 2011 में तक ये कहा था बराक ओबामा जब प्रेसिडेंट थे कि हम अपने सोल्जर्स को वापस कर लेंगे, लेकिन इस तरह की चीज़ें वहाँ पर हुई कि सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं थी। इस्लामिक स्टेट का राइज हुआ तो नंबर्स को वहाँ पर इंक्रीज हुआ और एक लंबे टाइम तक उनको फाइट लड़नी पड़ी। यूनाइटेड स्टेट्स का डिसीजन जो है वो इस टाइम पे आया है, इसके पीछे कई सारे रीज़न हैं। अगर हम देखें तो कई सारे लोकल और फैक्टर उनको ओवरलुक नहीं किया जा सकता। सबसे पहले यूनाइटेड स्टेट्स ये को ये पता चलता है कि जब उसने अपने एक लाख पचास हज़ार सोल्जर्स ट्रूप्स जो इराक के अंदर भेजे थे, वो इस टाइम टेन थाउजेंड ट्रूप्स को भी मतलब एक तरीके से काफ़ी रिस्की हो सकता है। उसके पीछे कई रीज़न है। पॉलिटिकल एनवायरनमेंट वहाँ पर इतना अच्छा नहीं है, ड्यू टू वहाँ पर ईरान की इन्फ्लुएंस बढ़ रही है, शिया मिलिटेंट्स की इन्फ्लुएंस इराक के अंदर बढ़ रही है और वहाँ की जो सरकार है उसके लिए चैलेंज क्रिएट कर रही है। रिसेंटली हमने देखा कि कई सारे मिलिटेंट्स ग्रुप्स ने अमेरिकन ट्रूप्स पर अटैक किए। ईरान ने वहाँ के जो एयरबेस थे इराक यूएस का, उस पर बैलिस्टिक मिसाइल से उन्होंने अटैक किए, बहुत सारे सोल्जर्स उसकी वजह से इंजर हो गए थे।
लेकिन अभी भी इराकी गवर्नमेंट को इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि ये सिक्योरिटी वैक्यूम क्रिएट होता है, उसकी वजह से कई सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। टेन थाउजेंड इस्लामिक स्टेट के फाइटर्स अभी भी वहाँ पर अलाउ अलाइव है एज़ पर यूएन असेसमेंट। तो इराक के जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर है उनको इस बात को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि इससे पहले 2011 में भी वैक्यूम क्रिएट हुआ था, उस वैक्यूम की वजह से हमने देखा अलकायदा या दूसरे टेररिस्ट या मिलिटेंट ग्रुप है वहाँ पर राइज करे, उनकी वजह से हमने देखा चाहे वो इराक हो चाहे सीरिया हो, इस पूरे रीजन के अंदर फिर से इस तरह की चीज़ें घट हुई और हिस्ट्री आपको दोबारा मौका नहीं देगी। इस तरह की चीज़ों को ऑब्जर्व करिए कि यूएस ट्रूप तो अपने आप में विड्रॉ हो जाएंगे, लेकिन इराक की स्टेबिलिटी के लिए ज़रूरी है कि आप इन चीज़ों को भी ध्यान रखें कि अपनी सिक्योरिटी, अपनी इंटीग्रिटी को कभी भी जो है वो डिग्रेड न करें और जो मिलिटेंट ग्रुप हावी होने की कोशिश करते हैं आपकी गवर्नमेंट के ऊपर, उस तरह की चीज़ें ना होने पाए। सेकेंड इंपॉर्टेंट एडिटोरियल था agriculture led revival as a flawed claim. क्या जो गवर्नमेंट क्लेम करती है कि एग्रीकल्चर में रिवाइवल हो रहा है, ये कहीं ना कहीं सही क्लेम है, इसके बारे में एनालिसिस किया गया। सबसे पहले इन्होंने गवर्नमेंट द्वारा जो क्लेम किए जा रहे हैं कि एग्रीकल्चर सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है कोविड नाइन्टीन के दौरान या पेंडेमिक के दौरान जो कंटिन्यू जो है ग्रोथ कर रहा है। चार उसके लिए उन्होंने रीजन्स बताए, चार एक तरीके से स्टेटमेंट रिलीज करे कि इकोनॉमी के अंदर रिवाइवल कर रहा है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल, पहली बात तो ये चार जो क्लेम गवर्नमेंट कर रही है क्या ये सही है? दूसरा, गवर्नमेंट क्या हमारी जीडीपी केवल एग्रीकल्चर सेक्टर पे के बेस पर या एग्रीकल्चर सेक्टर में इतनी कैपेसिटी है कि हमारी जीडीपी या जीवी यानी ग्रोस वैल्यू एडेड को कंप्लीटली रिवाइवल कर सकता हूँ, उनके बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया। सबसे पहले बात इन्होंने क्लेम किया कि अगर भारत के ग्रेन प्रोडक्शन की बात करें तो 2019-20 में 3.7% हायर रहा एज कंपेयर टू 2018 एंड 19। इसके अलावा रबी में वीट जो थी उसमें 2021 से 2021% हायर रहा 2019-20 तक, यानी पिछले साल के मुकाबले में हमारे जो अनाज की कैपेसिटी थी या प्रोडक्शन था वो कहीं ना कहीं इंक्रीज हुआ। ठीक है, इससे हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर रेजिलेंस जो है वो कहीं ना कहीं बढ़ी है। इसके अलावा सेकंड स्टेट बात ये बोलते हैं कि फूड इन्फ्लेशन देखने को मिला 2021 में और लगभग 9.2% का इन्होंने कहा कि इसकी वजह से एक सस्टेनेबल डिमांड हमें देखने को मिलती है और एक तरीके से एग्रीकल्चर सेक्टर के फेवर में ट्रेड का शिफ्ट होना दिखाई देता है। थर्ड, इन्होंने स्टेटमेंट रिलीज़ करी कि 2020-21 के अंदर खरीफ की जो उगाई हो रही है या खरीफ की जो बिजाई हो रही है वो 14% हायर है और इसकी वजह से बड़ी संख्या में ट्रैक्टर और फर्टिलाइज़र की जो है सेल्स वहाँ पर इंक्रीज हुई है। ये कहीं ना कहीं इकोनॉमिक रिकवरी के लिए एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर हो सकते हैं। फोर्थ स्टेटमेंट गवर्नमेंट द्वारा रिलीज किया गया कि जो आत्मनिर्भर भारत पैकेज जो लॉन्च किया गया था उसका एक इम्पोर्टेंट रोल हो सकता है वो इकोनॉमी एग्रीकल्चर को रिवाइवल करने में, उसके बारे में इन्होंने डिटेल से बात करी। लेकिन क्या हम इन सारे क्लेम्स को इन्होंने एनालिसिस किया कि इन सारे बातों को अगर हम ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे। सबसे पहले बात की गई रबी प्रोक्योरमेंट के बारे में, तो उन्होंने कहा कि लॉकडाउन के दौरान स्टेट गवर्नमेंट खासकर नॉर्दर्न स्टेट्स के बारे में बताया गया कि बहुत सारे एफर्ट्स करे कि प्रोक्योरमेंट जो है सफ़र ना करे। 2020-21 के अंदर ये बताया गया है कि जो क्लेम है वो कहीं ना कहीं एक्चुअल डेटा रिलीज नहीं करता। दो लगभग 13.5 परसेंट और 16.2 परसेंट के आसपास धान और गेहूं का प्रोक्योरमेंट हुआ, किसके थ्रू? एक प्रोक्योरमेंट एजेंसी के थ्रू या एमएसपी के थ्रू नहीं, बाकी जो भी सेल जो भी प्रोक्योरमेंट हुआ वो प्राइवेट ट्रेडर्स के थ्रू हुआ। इसका मतलब क्या है कि एमएसपी जो था, मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो अनाउंस किया गया था, उस प्राइसेस पर तो आ, उनकी परचेजिंग हुई नहीं, मार्केट में प्रोक्योरमेंट हुई ही नहीं। तब इस तरह के क्लेम्स किस तरीके से जो है वो प्रैक्टिकल नज़र आएंगे। इसके अलावा ये केवल धान और गेहूं यानी पैडी और वीट के बारे में नहीं है, वेजिटेबल्स हो, फ्रूट्स हो या दूसरे जो ग्रेन्स हैं, उन सब में इस तरह का चीज़ें देखने को मिली है कि मार्केट रेट पर या मार्केट्स ने इस तरह की चीज़ें नहीं देखने को मिली। इसके पीछे कई सारे रीजन्स थे। लॉकडाउन के दौरान फार्मर्स ने जो है मार्केट्स का लॉस हुआ, जो वहाँ पर सप्लाई चेन कहीं ना कहीं डिस्टर्ब थी, जो अनाज मंडी होती है वो कहीं ना कहीं क्लोज थी और कंज्यूमर फूड डिमांड जो कहीं ना कहीं गिरी, इसकी वजह से फार्मर्स को बड़ा लॉस हुआ, खासकर इनकम में। उनकी प्रोक्योरमेंट जो है वो एलिवेट नहीं हुई और न केवल फूड ग्रेन्स में, न केवल वेजिटेबल्स में, न केवल हम कह सकते हैं कि फ्रूट्स के अंदर, बल्कि मिल्क, मीट, पोल्ट्री इंडस्ट्री, इन सब के अंदर जो है उनको लॉस हुआ। और इंडस्ट्री एसोसिएशंस का ये कहना है कि केवल पोल्ट्री इंडस्ट्री के अंदर 25,000 करोड़ का लॉस हमें देखने को मिला। सेकंड टारगेट बताया जाता है कि इन्फ्लेशन एंड प्राइसेस बढ़ने से जो है फार्मर्स को काफ़ी अच्छा मदद मिलेगा। लेकिन अगर आप बात करेंगे इन्फ्लेशन क्यों बढ़ा, इन्फ्लेशन बढ़ने के पीछे ये रीज़न था कि सप्लाई चेन डिस्टर्ब हुई और इससे जो है ट्रेडर्स जो होते हैं, बीच में व्यापारी जो होते हैं, उनका मार्जिन बढ़ा है, न कि फार्मर्स का। अगर हम देखें आपने कई सारी चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल एमएसपी प्रॉपर उनको मिला नहीं, इवन एमएसपी से कम रेट पर उनको अपनी अनाज, अपनी जो क्रॉप्स है वो बेचनी पड़ी। इसके अलावा वेजिटेबल्स और इन सब का जो प्राइस है, अगर आप रूरल एरिया में देखेंगे तो काफ़ी कम हुआ और एग्रीकल्चर जो है रूरल इकोनॉमी का ही एक इम्पॉर्टेंट पिलर है। और रूरल इन्फ्लेशन की आप बात करते हैं कि एक तरीके से इसमें इसकी वजह से ट्रेड बढ़ेगा या इकोनॉमी जो बढ़ सकती है रूरल इकोनॉमी, तो ग्रामीण क्षेत्र में मोस्ट ऑफ द फार्मर जो है स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर, बहुत ही छोटे और सीमित किसान जिसको बोल सकते हैं, उनके पास ज़मीन बहुत ही कम है। तो फार्मर्स उन वो जो है वो बेचने वाले नहीं है बल्कि ख़रीदने वाले हैं, तो उनकी फूड परचेजिंग पावर ही कैपेसिटी बहुत कम होगी, तो उनके लिए इन्फ्लेशन बहुत भारी है और रूरल इन्फ्लेशन उनको बेनिफिट नहीं कर रहा, बल्कि एक तरीके से उनकी उनकी ख़रीदने की क्षमता कम हुई है और वो परचेज ही नहीं कर पा रहे हैं। तो ये एक मिसप्लेस्ड डेटा है। थर्ड, आपने कहा कि इसकी वजह से हायर खरीफ शोविंग हमने करी या बहुत ज़्यादा इसमें उगाई हुई है या बिजाई हुई है। तो इसके अंदर बताया गया कि इंडिया के अंदर लॉकडाउन के दौरान हमने देखा बहुत सारे माइग्रेंट वर्कर अपने गांव में गए, वहाँ पर उन्होंने अपने एग्रीकल्चर में पार्ट लिया। लेकिन इसकी वजह से अगर आप एनालिसिस करेंगे, एग्रीकल्चर सेक्टर पहले ही स्ट्रेस फेस कर रहा है और डिस्टिंग्यूज अनएम्प्लॉयमेंट या जिसको प्रच्छन्न बेरोजगारी है वो फेस कर रहा है। इसका मतलब है एग्रीकल्चर सेक्टर में ज़मीन बहुत ही कम है, लोगों के पास सीमित है और सबसे ज़्यादा जो नंबर है वो स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स का है। उस दौरान इस तरह की चीज़ें अगर और ज़्यादा वहाँ पर किसान आएंगे तो एक लोग की रिक्वायरमेंट वहाँ पर चार लोग काम करेंगे, तो वो कहीं ना कहीं उसमें कोई खास बेनिफिट नहीं हो रहा है, वो एक तरीके से अनएम्प्लॉयमेंट ही है। और ये डेटा शो करता है कि अप्रैल, मई, जून, इवन अगस्त में यहाँ भी हमें अनएम्प्लॉयमेंट रेट को इंक्रीज होता हुआ दिखेगा और एक्चुअल इसमें इंक्रीमेंट कितना होगा, ये सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा आप पैकेज की बात करते हैं, एग्रीकल्चर सेक्टर का टोटल जीवीए यानी ग्रोस वैल्यू एडेड के अंदर या जीडीपी के अंदर रोल केवल 15% है। इसके अलावा मान लो एग्रीकल्चर सेक्टर में 4% की ग्रोथ हो जाती है तो इसका केवल जीवीए में 0.6% की इंक्रीमेंट होगा। तो इस तरह की चीज़ों से बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी होने की या इसमें बहुत ज़्यादा हम चीज़ें नॉर्मलाइज कर देंगे या एग्रीकल्चर सेक्टर एक तरीके से रिफॉर्म कर देगा, वो सारी चीज़ें नहीं दिखती। इसके अलावा फोर्थ आपने बोला कि आत्मनिर्भर भारत पैकेज अनाउंस किया गया, उसके अंदर जो डिटेल्स हैं उसके बारे में कहीं ना कहीं वो डिसअपॉइंट करने वाली है, क्योंकि अगर ग्राउंड रियलिटी देखें तो इसमें 5000 करोड़ रुपए भी एक्चुअल में नया नहीं है, बाकी सारा का सारा वो या तो ऑनगोइंग स्कीम्स के बारे में है या लोन मेजर्स के बारे में है। इसके अलावा पीएम किसान में जो 6000 अमाउंट एक साल में मिलनी थी उसको इंक्रीज नहीं किया गया, एमएसपी में जो प्रॉपर प्राइस मिलना था वो नहीं मिला, और कहीं ना कहीं फार्मर्स को जो हमने प्रॉमिस किया था कि कॉस्ट का 150% यानी 100 रुपये किसी कॉस्ट होती है तो उसको मिनिमम 150 रुपये कम से कम मिले, इस बात की एश्योरेंस जो दी गई थी वो प्रॉपरली नहीं हुई। तो ओवरऑल कहने का मतलब है कि जिस हिसाब से जो आप एग्रीकल्चर सेक्टर में रिवाइवल करने के बारे में बात कर रहे हैं या ग्रीन सूट की बात करते हैं, वो सारी चीज़ें रूरल इकोनॉमी या इस तरह की चीज़ें वहाँ पर एक्चुअल में नहीं हो रही है। ठीक है, तो इसको ग्राउंड रियलिटी को फेस करना पड़ेगा, यानी एक तरीके से रूरल इनकम एक तरीके डिप्रेस में है और इकोनॉमी के रिवाइवल करने के लिए मल्टीपल सेक्टर में ग्राउंड रियलिटी पर जो है काम करना पड़ेगा। थर्ड एडिटोरियल था चाइना के बारे में। चाइना को डिटेल से ऑब्जर्व किया गया, ये फॉर्मर एम्बेसडर हैं तो इनकी एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट थी। तो इन्होंने कई सारी चीज़ें डिस्कस करी। फॉर एग्जांपल चाइना के अंदर एजिंग पॉपुलेशन जो है कंटिन्यू राइज हो रही है और वहाँ पर चाइना की वन चाइल्ड पॉलिसी हो, उसके बाद से हम देख रहे हैं कि जो ओल्ड एज पीपल है उनकी नंबर जो वो इंक्रीज हो रहा है। तो इसके बारे में बताया गया कि अगर नंबर ओल्ड एज में इंक्रीज होगा तो इससे क्या इम्पैक्ट पड़ता है किसी भी कंट्री पर, तो इम्प्लीकेशंस क्या है, इसके मल्टी डायमेंशनल इम्पैक्ट होंगे। अगर मान लो ओल्ड एज इंक्रीज होता है तो इसमें क्या होगा, health, social welfare, pension, saving, इन सब पर कहीं ना कहीं उनको खर्च करना पड़ेगा। चाइना की, चाइना जो अपने आप को वर्ल्ड की डेवलपिंग, डेवलप्ड इकोनॉमी से कंपेयर करने की कोशिश करता है, जैसे यूएस, सिंगापुर, जापान, ताइवान, इनसे कहीं ना कहीं इसी की वजह से जो स्ट्रगल फेस कर रहा है और जो दुनिया के देशों को वो स्ट्रगल एक तरीके से चैलेंज करता है, एग्रेशन शो करता है, फॉर एग्जांपल इंडिया को, तो इसी की वजह से वन चाइल्ड पॉलिसी की वजह से चाइना की आर्म्ड फोर्सेस जो है वो स्ट्रगल कर रही है। उनके पास नंबर नहीं है, सोल्जर्स कहाँ से प्रोड्यूस होंगे, इन सब के बारे में यहाँ पर डिटेल में बताया गया। इन सब के अलावा बताया गया कि वहाँ पर टोटल फैक्टर प्रोडक्टिविटी है वो कई सारी चीज़ों पर डिपेंडेबल रहती है। इनके अलावा वहाँ पर कई चीज़ें बताई गई कि चाइना के प्रेसिडेंट जो है कंटिन्यू काम करते कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को बढ़ाया जाएगा, इकोनॉमिक रिफॉर्म करेंगे, लेकिन ग्राउंड रियलिटी ये है कि सर्विसेज सेक्टर चाहे वो बैंकिंग हो, इंश्योरेंस हो, एजुकेशन हो या फिर इंडिपेंडेंट लीगल सिस्टम हो, ये उसके लिए क्रिएटिव एजुकेशन सिस्टम की रिक्वायरमेंट होती है। चाइना की 2008 के बाद जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो प्रोग्रेस तो हुई है, लेकिन गवर्नमेंट ने इन्वेस्टमेंट जो है कई चीज़ों में नहीं किया है, अपने अनप्रोडक्टिव एसेट जो इकट्ठी करी है, लेकिन for example metal, cement industry ये कहीं ना कहीं एम्प्टी अपार्टमेंट की तरह काम करते हैं। और आपने जो इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे metro network, oil pipeline, ports, इस तरह की चीज़ें आप डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं, इसका इन फ्यूचर क्या इम्प्लीकेशंस होगा उसके बारे में यहाँ पर ऑब्जर्व किया गया। दुनिया भर के जितने भी इंडिकेशंस हैं उनके अंदर चाइना की रियलिटी जो है वो डिफरेंट दिखाई देती है। फॉर एग्जांपल गवर्नेंस के मामले में एनुअल करप्शन परसेप्शन इंडेक्स जो रिलीज़ किया जाता है ट्रांसपेरेंसी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा, वहाँ पर आपकी रैंक सेवेंटी सेवन्थ आती है। यानी ग्राउंड रियलिटी थोड़ी अलग है जो हम कंपेयर करते हैं, जो आप इंडिकेट करते हैं, जो आप प्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं, या वहाँ के प्रेसिडेंट जो है कंटिन्यू इस तरह की चीज़ें या इस तरह की सोसाइटी बनाने के बारे में डेवलप करते हैं कि हम एक न्यू और न्यू इकोनॉमिक सोसाइटी क्रिएट करेंगे। रूरल इकोनॉमी उन्होंने एक तरीके से कंट्री को मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में प्रोड्यूस वो किया। और अगर हम देखें ग्राउंड रियलिटी, वहाँ पर अर्बन सॉरी वहाँ पर इकोनॉमी अभी भी कहीं ना कहीं या रूरल इकोनॉमी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का जीडीपी में रोल है। रिसेंटली जीडीपी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में ट्रेड उनका कई कंट्रीज़ के साथ इश्यूज क्रिएट हुआ, तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर कितना इंप्रूव करेगा उसके बारे में क्वेश्चन मार्क है। साउथ कोरिया, सिंगापुर, ताइवान इस तरह की कंट्री से आप जो कंपेयर करते हैं कि हम एक बेटर इकोनॉमिक प्रोड्यूस करेंगे, लेकिन इन कंट्रीज़ की अगर आप स्किल्ड मैनफोर्स को देखेंगे या वर्किंग पॉपुलेशन को देखेंगे वो बहुत डिफरेंट है, वो एक अलग कॉन्टेक्स्ट में नज़र आती है। वहाँ के प्रेसिडेंट कंटिन्यू पुश करते हैं कि हम फाइव जी, आर्टिफिशियल और रैपिड अर्बनाइजेशन इनके थ्रू जो है वो काम करेंगे, लेकिन ये सारी चीज़ें जो है वो प्रॉपरली काम नहीं करेगी जब तक इकोनॉमी के अंदर रिफॉर्म नहीं होगा, गवर्नेंस के अंदर रिफॉर्म नहीं होगा, एजुकेशन सेक्टर के अंदर, एजुकेशन सिस्टम के अंदर जो है रिफॉर्म नहीं होगा।
केवल एग्रेसिव पॉलिसीज़ के थ्रू दुनिया को दिखा देना कि नई टेक्नोलॉजी लेकर आ रहे हैं, इस तरह की चीज़ें ग्राउंड में जो आपकी एजिंग पॉपुलेशन हो रही है, आपकी जो जनसंख्या बूढ़ी हो रही है, इसका असर आने वाले कुछ सालों में आपको न केवल इकोनॉमिक ग्रोथ में बल्कि ओवरऑल सेक्टर में हमें देखने को मिलेगा चाइनीज़ कॉन्टेक्स्ट के अंदर। हमने दो क्वेश्चन करे थे सुबह, तो उन क्वेश्चन को मैं फिर से आपको रिवाइवल करवा देता हूँ, रिवाइज करवा देता हूँ। दो क्वेश्चन थे, consider the following carbon dioxide, oxide of nitrogen, oxide of sulphur, इनमें से जो कौन से जो है इनका एमिशन, एमिशन जो होगा कोल कंबस्टन से होता है जो थर्मल पावर प्लांट में है। Option 1 2 3 1 3 and 1 2 3। Second question क्या है, satellite used for telecommunication rely on kept in a geostationary orbit, a satellite is said to be in a such an orbit is, वो orbit is, uh, geosynchronise, the orbit is circular, the orbit lies in the plane of the earth equator, the orbit is at, at an altitude of twenty, twenty two, uh, twenty two two three six यानी 22,236 किलोमीटर। ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं 1 2 3, 1 3 4, 2 4, 1 2 3 4, ये ऑप्शंस यहाँ पर इंक्लूड किए गए हैं। हिंदी में आप यहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है, कि कोयला दहन की वजह से कौन-कौन से इसमें प्रोड्यूस होते हैं, ये ऑप्शंस यहाँ पर हैं, पॉज कर लेना। और यहाँ पर जो दूरसंचार प्रसारण वाला है ये आप यहाँ पर आराम से इसको पॉज करके देख लेना। इन दोनों के आंसर आपको नीचे कमेंट करने हैं। तो थैंक यू ऑल, जय हिंद।